Welcome to Ayanaaz kitchen. आज हम अपनी वीडियो में लेकर आए हैं ये एकदम नई सी रेसिपी जो कि सभी की फेवरेट है और सभी को खूब पसंद आती है। लोग बहुत ही मज़े लेके खाते हैं, जो कि है गोभी का पराठा। वैसे तो गोभी की कई चीज़ें बनाई जाती हैं, लेकिन गोभी का पराठा भी बहुत ही ज़बरदस्त लगता है और टेस्ट भी इसका औसम आता है और एकदम बहुत ही आसानी से ये बन जाता है। और वैसे तो इसके बनाने के कई तरीके होते हैं, लेकिन चलिए ये मैंने किस तरीके से बनाया है वो आपको मैं दिखाती हूँ। बहुत ही सिंपल आसान से तरीके से मैंने इसको बनाया है। सबसे पहले मैंने इसके लिए ये 300 ग्राम के करीब गोभी ली है, इसको अच्छे से वॉश कर लिया है। अब इसको मैं इसकी मदद से क्रश करती जाऊंगी, जो ये चिप्स मेकर है, और ऐसे ही बारीक बारीक इसको हम पूरे को क्रश कर लेंगे। जो पिछला हिस्सा है वो हमें रहने देना है। साइड साइड से जिस जिस पे ये फूल गोभी बनी होती है उस हिस्से को हमें क्रश करते जाना है। और ये देखिए कितनी फाइन और बारीक गोभी एकदम अच्छे से क्रश हो चुकी है। और ये देखिए इसी तरीके से आपको भी ऐसे ही करनी है। अब इसके ऊपर से ये हमने एक मीडियम साइज़ की अनियन को बारीक चॉप कर लिया था, वो मैं इसमें शामिल कर दूंगी। और तीन से चार करीब ग्रीन चिली है, इसको भी मैंने बारीक बारीक कट कर लिया था। आपको अगर तीखा पसंद है तो आप इसमें और भी ज़्यादा ऐड कर सकते हैं। और यहाँ पर ये मैंने हरा धनिया ले लिया है एक से दो चम्मच, और रेड चिली पाउडर है आधी चम्मच भर के। इन सारी चीज़ों को डालने के बाद अब इसको हम अच्छे से मिला लेंगे गोभी में। इसकी एक अच्छी सी स्टफिंग तैयार कर लेंगे। बहुत अच्छे से हमें चम्मच चलानी है जिससे कि ये सारी चीज़ें अच्छे से मिल जाएं, इक्वल हो जाएं। और ये देखिए स्टफिंग बन के तैयार है। अब हम यहाँ पर डो की तैयारी करते हैं। यहाँ पर मैंने डो लगाने के लिए करीब जिससे कि छः से सात पराठे बन जाए उस हिसाब का आटा ले लिया है। और इसमें एक छोटी चम्मच के करीब मैंने नमक ऐड किया है। और डो हमें ना ही ज़्यादा ढीला लगाना है ना ही ज़्यादा टाइट, मीडियम डो हमें तैयार करना है। और इसमें हम थोड़ा-थोड़ा पानी डालते हुए डो तैयार कर लेंगे।
ये देखिए थोड़ा सा समय देते हुए और इसमें ये एक चम्मच के करीब मैंने ऑयल डाल दिया है, जिससे कि डो अच्छे से चिकना हो जाए। ये हमें बहुत ही अच्छे से लगाना है और डो जितना अच्छा तैयार होगा पराठे उतने ही अच्छे बन के तैयार होंगे। अब इसको हम साइड में थोड़ी देर के लिए रखने के बाद अब इसके हम पेड़े बना लेंगे। आप चाहें इसको देर तक भी आधा घंटे के लिए भी रेस्ट पे रह सकते हैं, नहीं तो दस मिनट के बाद अब इसके पेड़े बनाना शुरू कर देंगे। जितने हमें पराठे बनाने हैं उस हिसाब से लोइयाँ बना लेंगे इसकी। ये देखिए, ये मैंने करीब चार से पाँच लोइयाँ बना ली हैं। अब इसमें हमने उस समय नमक ऐड नहीं किया था, अब इसमें हम नमक ऐड करेंगे क्योंकि तभी हम इसमें नमक शामिल कर देते तो ये पानी रिलीज़ कर देता है। इसलिए अब जस्ट हमें इसको भरना है पराठों में, तभी हमने इसमें नमक ऐड किया है। और थोड़ा सा मॉइस्चराइज़र को बैलेंस करने के लिए इसमें हमने एक से डेढ़ चम्मच वीट फ्लोर ऐड किया है, जिससे इसका जो भी मॉइस्चराइज़र निकलेगा वो उसको सोख लेगा, जिससे कि इसमें पानी रिलीज़ ज़्यादा नहीं होगा। या ये चीज़ आपको बहुत ही ज़्यादा ध्यान रखनी है। और ये देखिए, अब इनको लोइयों को हम थोड़ा सा धीरे धीरे हाथ की हेल्प से बड़ी करते जाएंगे, जिस तरीके से और हम रोटी बनाने के लिए बनाते हैं उसी तरीके से। और बस इसमें हम स्टफिंग भर देंगे। स्टफिंग हमें करीब गोभी की एक से डेढ़ चम्मच भरनी है, ज़्यादा भी नहीं भरनी, नहीं तो हमें बेलने में दिक्कत आएगी। और अगर कम भरेंगे तो फिर पराठे ज़्यादा अच्छे नहीं लगेंगे, सिंपल से लगेंगे। इसलिए बहुत ही हमें बैलेंस रखते हुए इसमें स्टफिंग भरनी है। और अगर आप फ्रेशर हैं या पहली बार पराठे बना रहे हैं तो आप थोड़ी सी स्टफिंग कम भी भर सकते हैं। और ये देखिए, एक लोई में हमने स्टफिंग भर दी है। इसको अच्छे से बंद करके इसको साइड में रख देंगे। अब इसी तरीके से हम दूसरे पराठे के लिए भी लोई तैयार कर देंगे स्टफिंग भर के। इसको भी अच्छे से बंद कर लेंगे चारों तरफ से। किनारे हमें बहुत ही अच्छे से दबाते हुए चिपकाने हैं, जिससे ये खुले नहीं। ये अगर इस इस चीज़ का हम ध्यान देंगे तो ये पराठा हमारा खुलेगा नहीं ज़्यादा जल्दी से। और बस अभी इसको हम बेलना शुरू कर देंगे। थोड़ा सा मैंने इसमें सूखा आटा लगा दिया है, जिससे ये बेलन पे नहीं चिपके। और बहुत ही हल्के हाथ से हमें इसे बेलना है, ज़्यादा ताकत नहीं लगानी है।
और ये देखिए जितना भी साइज़ हमें रखना है उस हिसाब से इसको बेल लेंगे। और यदि अगर ये गोभी थोड़ी सी नज़र आए तो इसमें फिर से हम सूखा आटा लगा देंगे। और ये तवा हमने नॉन स्टिक ही लिया है और इसको हमने मीडियम फ्लेम फ्लेम पे गर्म कर लिया है, क्योंकि अगर हम नॉर्मल तवा लेते तो शायद उस पर पराठे चिपक भी सकते थे, इसलिए हमने नॉन स्टिकी तवा लिया है, क्योंकि इस पे हम बेफिक्र होके पराठे सेक सकते हैं। और ये इसका थोड़ा सा एक साइड जब सिक गई थी तब इसमें मैंने ऑयल लगा दिया है और इसको फिर से पलट देंगे और दूसरी साइड भी सिकने देंगे और दूसरी साइड से भी अच्छे से ऑयल लगा देंगे इस पर। और आप चाहें तो इसको घी में भी बना सकते हैं और ऑयल में भी पका सकते हैं इसको, ये आपकी चॉइस है। और ये देखिए दूसरी साइड से भी ये अच्छे से सिक चुका है। ऐसे ही उलट पलट करके हम दोनों साइड से इसको अच्छे से सेक लेंगे किनारे दबाते हुए। बहुत ही करारे मज़ेदार। ये देखिए पराठा हमारा सिक चुका है, तैयार हो चुका है। इसी तरीके से अब हम दूसरा पराठा भी बेल लेंगे। ये देखिए चारों तरफ से थोड़ी सी गोभी नज़र आ रही है, लेकिन कोई बात नहीं, इतना तो चल भी जाता है। और इसको भी मैं उसी हिसाब से सेक दूंगी, दोनों साइड हल्की हल्की सेकते हुए। फिर इसमें हम ऑयल लगा देंगे दोनों साइड से और इसको उलट पलट करके दोनों साइड से अच्छे से सेक लेंगे। इसे किनारे दबाते हुए। और फ्लेम हमें ज़्यादा हाई नहीं करनी है, ज़्यादा हाई फ्लेम करेंगे तो पराठे बहुत ही हमारे जल जाएंगे, जो काले काले स्पॉट से होते हैं वो नज़र आने लगते हैं। और ये देखिए ये अब दोनों साइड से सिक चुके हैं, दोनों पराठे हमारे बन के तैयार हैं। इसकी मैंने प्लेटिंग कर ली है अच्छे से। और ये देखिए ये मैंने इसको चटनी के साथ, जो एकदम टमाटर लहसुन वगैरह की चटनी होती है ना तीखी वाली, उसके साथ मैंने इसको सर्व किया है। आप चाहें तो इसको रायते के साथ या सब्जी के साथ खा सकते हैं, जैसे आपको पसंद हो। और ये देखिए बहुत ही मज़ेदार हमारे gobhi ke parathe बन के तैयार हैं। और जो भी लोग मेरे वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब करिए। वीडियो अच्छी लगी हो लाइक कीजिए, फ्रेंडों में शेयर कीजिए। मैं अपनी ऐसे ही अगली वीडियो मिलूँ, में मिलूँगी, तब तक के लिए बाय बाय।